Hello friends, RR fashion point पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले हम नेक की कटिंग करेंगे, जिसके लिए मैंने ये डबल फोल्ड फिजिंग पेपर लिया है। इसकी लंबाई मैंने तेरह इंच ली है और चौड़ाई साढ़े चार इंच ली है। अब यहाँ से हम नेक के लिए मार्किंग करेंगे। यहाँ तीन इंच चौड़ाई में और तीन इंच लंबाई में मार्क करना है। यहाँ ऊपर की तरफ हम कॉलर के लिए मार्किंग करेंगे और टोटल लेंथ है मेरी साढ़े छः इंच। अब यहाँ पे हम इस तरह से गोलाई बनाएंगे और यहाँ हल्का सा वी शेप देंगे इस तरह से। अब यहाँ पे हमें चौड़ाई में ढाई इंच पे मार्क करना है और लंबाई में ऊपर की तरफ दो इंच पे मार्क करना है। यहाँ से हम इस तरह से वी शेप देंगे और यहाँ पूरी नेकलाइन का इस तरह से फ्री हैंड यूज़ करके शेप देंगे। इस तरह शेप देने के बाद अब हम फिजिंग पेपर पर नेक की इस तरह से कटिंग करेंगे। देखिए, इस तरह नेकलाइन की कटिंग हो चुकी है। इस तरह फिजिंग पेपर की कटिंग होने के बाद उसको मैंने प्लेन फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है। अब यहाँ गोलाई से हम इस तरह छोटे-छोटे कट लगाएंगे और इस फैब्रिक को अंदर की तरफ फोल्ड करके और आयरन करेंगे। देखिए, इस तरह नेकलाइन को मैंने अच्छे से आयरन कर लिया है और अंदर की तरफ इस फैब्रिक को फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पे हमें ये स्ट्रिप्स कट करनी है करीब एक इंच चौड़ी। ये मैंने ओरेव में कट की है। ये हमें प्रिंटेड और प्लेन दोनों चाहिए होगी। अब इस तरह इस स्ट्रिप को हम करीब आधा इंच तक फोल्ड करके और सिलाई करेंगे।
ये दोनों स्ट्रिप्स मैंने रेडी कर ली हैं। अब यहाँ जो ये मैंने पैच रेडी कर रखा है, यहाँ पे पहले हमें ये प्रिंटेड स्ट्रिप यूज़ करनी है। यहाँ पे हम जो नेक लाइन है उसकी यहाँ मार्किंग कर लेते हैं। हम मार्किंग से करीब आधा इंच छोड़ के और इसी शेप में हमें ये स्ट्रिप को इस तरह से स्टिच करना है। जो शेप हमने पैच की कटिंग की है वही सेम शेप में हमें इस स्ट्रिप को अटैच करना है। इस तरह हम दोनों साइड यही सेम स्ट्रिप अटैच करेंगे। प्रिंटेड स्ट्रिप को मैंने अटैच कर लिया है। अब यहाँ पे हम सेम इसी तरह ये प्लेन वाली स्ट्रिप भी अटैच करेंगे।
ये पूरा पैच रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हम नेक की कटिंग कर लेंगे। अब कुर्ते में हमें एक सेंटर में मार्क करना है। इस तरह सेंटर में मार्क करने के बाद इस पैच को हम इस तरह से सेट करेंगे और सेंटर को मिलाएंगे। अब यहाँ पूरे पैच में हमें किनारे पे स्टिच करना है और इस पैच को इस कुर्ते के साथ फिक्स करना है। पैच फिक्स हो चुका है। पैच फिक्स हो जाने के बाद अब यहाँ नेक पे हम एक रफ स्टिच करेंगे। और रफ स्टिच करने के बाद यहाँ कुर्ते में भी हम नेक की कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ तक नेक की लंबाई है और नीचे मुझे प्लैकेट बनाना है, तो उसके लिए मैं कट लगाऊंगी। यहाँ तक हम कट लगा देंगे। अब यहाँ जो कट लगाया है वहाँ हम प्लेन पाइपिंग यूज़ करेंगे। यहाँ कट पर हमें पाइपिंग को एल शेप में स्टिच करना है। इस तरह एल शेप में स्टिच करके हम यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को हटा देंगे और दूसरी साइड भी हम इसी तरह से स्टिच करेंगे।
अब यहाँ हम दोनों साइड वी में इस तरह से कट लगाएंगे और पाइपिंग को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। पाइपिंग को अंदर की तरफ फोल्ड करके नीचे की तरफ आप एक फैब्रिक लगा के इस प्लेकेट को बंद कर दें। प्लेकेट रेडी हो चुका है। अब हम शोल्डर लाइन को अटैच करेंगे। शोल्डर लाइन स्टिच करने के बाद अब यहाँ हम बैक में करीब आधा इंच नेक की कटिंग कर लेंगे। अब कुर्ते को हम इस तरह से बिछाएंगे और कॉलर की मेज़र लेंगे। यहाँ इस तरह से टेप को घुमाते हुए हमें कॉलर मेज़र करना है। यहाँ आ रहा है मेरा आठ इंच। कॉलर के लिए मैंने ये फिजिंग पेपर लिया है, इस तरह डबल फोल्ड। ये करीब तीन इंच चौड़ा है। यहाँ हम पहले इस तरह से फिजिंग को स्ट्रेट कर लेंगे। अब यहाँ कॉलर की मेज़रमेंट मेरी आ रही थी आठ इंच, तो हम आठ इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ एक इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे और इस तरह गोलाई वाला शेप देंगे। अब यहाँ पूरे कॉलर पे हम एक इंच पे इस तरह मार्क करेंगे और कॉलर का शेप देके कॉलर की कटिंग कर लेंगे। इस तरह कॉलर की कटिंग हो चुकी है। कॉलर की कटिंग के बाद मैंने इसको कपड़े पे आयरन कर लिया है और यहाँ नीचे की तरफ करीब आधा इंच छोड़ा है। अब यहाँ हम फैब्रिक ग्लू यूज़ करेंगे और इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को अंदर की तरफ फोल्ड करके और इस तरह से पेस्ट करेंगे। इस तरह पेस्टिंग करके ये कॉलर रेडी है। अब कॉलर के नीचे हम एक और फैब्रिक रखेंगे और कॉलर को स्टिच करेंगे।
नीचे वाले फैब्रिक में भी हमें आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है फोल्डिंग के लिए। पूरे कॉलर की स्टिचिंग करने के बाद यहाँ अगर एक्स्ट्रा फैब्रिक हो तो आप उसे कट कर दें और यहाँ गोलाई में छोटे-छोटे कट लगाकर कॉलर को सीधा करें। कॉलर रेडी होने के बाद अब हम कुर्ती में कॉलर को अटैच करेंगे। कुर्ती के रॉन्ग साइड से हमें कॉलर अटैच करना स्टार्ट करना है। यहाँ इस तरह अंदर की तरफ कपड़े को दबा के हम कॉलर को लगाना स्टार्ट करेंगे। पूरी नेकलाइन में हमें अच्छे से घुमाते हुए कॉलर को फिक्स करना है। कॉलर रॉन्ग साइड से स्टिच होने के बाद अब हम यहाँ राइट साइड में इस तरह बाहर की तरफ कॉलर को फोल्ड करेंगे और किनारे पे स्टिच करेंगे। कॉलर को मैंने पहले ही फैब्रिक ग्लू से पेस्ट किया था, तो अब ये हमें लगाने में बहुत ही आसानी रहेगी। ये पूरा कॉलर अटैच हो चुका है। collar neckline पूरी रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। Thank you watching for this video.